न्यूस एटी इंडिया थैंक यू धन्यवाद और विवर्स जोरदार तालिया करिए अगले सेशन के लिए कोकि अगला सेशन बहुत जोरदार है और प्रभावी है और इस सेशन की शायद इस समय देश में हर व्यक्ति सेशन को देखना सुनना चाता है मेरे साथ मौजूद है इस समय इस सेशन के दिल्ली सरकार की शिक्षा मंत्री आतिशी जी जोरदार तालियू से उनका अभिनंदर करिए और संसत से सीधा आ रहे हैं अपना भाशन समाप्त करके डॉक्टर सुधान्शू त्रवेदी उनका भी अभिनंदर है आतिशी जी सुधान्शू जी आप दोनों का इस मंच पर अभिनंदन है सवालों की फेरिस्ट बहुत लंबी है लेकिन शिकाइतों की फेरिस्ट भी बहुत लंबी है सुधान्शू जी विपक्ष की वो कहते हैं कि किसी को आप छोड़ते ही नहीं ऐसा क्या करते हैं बताइए ज़रा किसी को छोड़ते क्यों नहीं देखें आम आधी पार्टी को छोड़ दिया जाए चूंकि यह 2013 में बने थे बाकी जित्ती पॉलिटिकल पार्टीज हैं पिछले 30 सालों में 30-35 सालों में कोई एक लोग सभा बता दीजे जिसमें इनके किसी नेता ने भरष्टा चार किये किसी ने किसी आरोप में कोट कचैरी और जाच एजंसी को चक्करना काटाओ अब आज ही देखिए जी आज कल जैसे दो का बड़ा चर्चा में है ना जारखंड और बिहार तो एक छोटी सी बात कहता हूँ आज आरोप हमारे उपर है आज हम लोग पर आरोप है कि हम लोग उनको फसा रहे हैं जैमेम वालों को ये ही का जा रहा है न पुरानी फिल्मों में कई बार एक डैलाउ होता था बीस बरस पहले की बात है तो मैं कहना जाऊंगा तीस बरस पहले की बात है 1994 जारखंड मुक्ति मुर्चा रिश्वत कांड ये कोर्ट से प्रूव हुआ था कि तीन सांसदों ने पैसा लेकर कॉंग्रेस की सरकार को बचाया तो कहीं बीजेपी थी क्या मोदी जी अमिश्या जी का नाम था क्या लालू प्रसाद यादव जी 1997 में जेल चले गए अब बताईए हम लोग युवा वस्थास से पूरी पार कर गए लालू जी को जेल से अंदर बाहर अंदर बाहर देखते हुए और कहते हैं साब बीजेपी कर रही 2014 के बाद अब इनके साथ एक अलग इस्सिती है एक वो पार्टी है जो भारत की राजनीत की सबसे पुरानी पार्टी है पुरानी धुरानी पार्टी है यह नई पार्टी है यह अजब अलबेली पार्टी है यह experimental politics करते हुए detrimental mode में जाके फश गए यह आए और इनों ने कहा यह हम आएंगे और दुनिया बदल देंगे यह कर देंगे अब दो में से एक बात थी या तो मैं यह कहूँ कि immature थे या बहुत सयाने थे अगर सयाने थे तो फस गए और immature थे तो बेचारगी की स्थिती है तो इनकी स्थिती यह है और इसमें मैं एक और बात कहूँगा इनोंने जिस रफ्तार से बदलाओ किया है तो भारत की राजनीत में अधिबूत है चोंकि जिस पार्टी के विरुद इनोंने शपत ली थी कि हम साब कभी भी इसका समर्थन नहीं लेंगे उसी को बैमान कहके और प्रचार करके वो याद करी है सीला दिक्षे जी का नाम लगा के आटो के पीछे लगा रहता था वगएरा वगएरा और साब हमें उन्नीस सो इक्शावन में बने 72-73 साल हो गए हमने आज तक कॉंग्रेस से समर्थन नहीं लिया उन्हें 73 दिन में समर्थन लिया सरकार बनाने के लिए और आज भी चंडिगर को लेके अभी हमारे उपर जंगडेंगे इस सवाल में आऊँगा चंडिगर के पर आप ऐसे बचके मत निकलिए लेकिन क्योंकि चंडिगर पर बहुत सारे बाते हैं शिकायते इनकी भी है और शिकायते आपकी भी है लेकिन आतिशी जी सवाल ये है कि साफ सुत्री राजनीती की बात करके आम आदमी पार्टी आई और देश की खास्टब पर दिल्ली की जनता ने और पंजाब की जनता ने भरपूर प्यार भी दिया लेकिन आखिर ऐसा क्या हो गया कि आपको कॉंग्रेस के गड़बंदन में जाके शामिल होना पड़ रहा है लालू यादव के साथ खड़ा होना पड़ रहा है क्या आपको नहीं लगता यह आपके वोटर को सहन नहीं होगा देखेрьज ऑमिशट् Bardic जयने पहले मुझे सुधानशू जी की कई बात्सितों पर रिस्पॉंड करना पड़ेगा सुधानशू जी बात करते हैं कि बात करते हैं कि इनकी ED उनकी CBI किसकीख रेड करती है कभी अर्विंद केजरिवालिक किभी हैमंस औरें के.. कभी स्टालिन के खिलाफ करती है, कभी मंता बैनर जी के खिलाफ करती है. क्या इस देश का सारा भरष्टा चार विपक्षी दलों ने ही किया है? इनकी पार्टी के लोग दूद के धुले हैं. और नासे वितना वो विपक्षी दल के नेता, जैसे ही इनकी पार्टी में शामिल हो जाते हैं, वो भी दूद के दुले हो जाते हैं इसके कुछ उधारण दूँगी हेमंत विस्व सर्मा जी उनके भरष्टाचार पे सुधानशु जी की पार्टी ने पूरा बुकलेट निकाला था ED का केस हुआ, CBI का केस हुआ जैसे ही भारतिय जनता पार्टी में शामिल हो गए, उनकी वाशिंग मशीन में धुलके पाक साफ हो गए जैसे ही भारतिय जनता पार्टी में शामिल हुए, आपको पता है ED ने महराश्टरा हाइकोर्ट में क्या कहा, उन्हों ने कहा हमें चगन भुजबर जी की फाइल नहीं मिल रही है, तो इसलिए हम केस बंद कर रहे हैं, तो देखिए ये बिलकुल साफ है, कि आज केस होना, आज ED के चापे पढ़ना, CBI से गिरफतारी होना, ये किसी चार के खिलाफ लडाई नहीं है, ये सब रह्ष्टाचारियों को अपनी पार्टी में लाने की कोशिश है, कि उन्हों पर केस करो, और सारे ब्रह्ष्टाचारी हमारी पार्टी में आजाएं, ये सब आरोप है, लेकिन आप भी तुरंट कारवाई करते हैं, मतलब पुलिस क अनोटिस खचाक बेज दिया, देखें ये वो पार्टी कह रही है, जिसका स्टैंड क्या था, आरोप लगते ही स्तिफा दे दो, जाँज बाद में होनी चाहिए, आज कहते हैं, जेल में जाने के बाद भी स्तिफा नहीं होना चाहिए, सोच ये कितना बड़ा बदलाव आ ज अन्शोधन कर दू, हमने किसी नेता खिलाफ कोई केस विड्रो नहीं किया है, हमारे जो, हमारा स्टैंड चेंज नहीं हुआ, हम दे का जी आरोप था, आरोप है, चल रहा है, हिमंत पविश्वर्मा जी हमारी पार्टी में जोईन करने के बाद भी केलकटा में सीबी आई के सामने एक बार अपियर हो चुके है, मगर स्टैंड इनका चेंज है, सुनिए, शार्दा के बारे में ऑफिशल स्टैंड है, इनकी गौवर्मेंट का कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, अचानक कहते नहीं हुआ था, हमारी सरकार भ्रस्ट थी, हमने बड़ा भ्यानक भ्रस्ट सर्टिफिकेट आकर देना, फिर अपने नेताओं को भिकाव होने का सर्टिफिकेट देना, मुझे लगता है जो काम आज आम आदनी पार्टी और कॉंग्रेस जैसे दल कर रहे हैं, इसका आपको उधार देखने को नहीं मिलेगा, इनके बाद तो 90% की मेजॉरिटी है, इनक का वर्टिकल डिवीजन हुआ, अरे क्या आप बात कर रहे हैं, हमने तो वो वो चीज़े दे लिए हैं, जो एमर्जनसी के फरजी केसे, जॉर्ट फरनांडिस जी को हदकड़ी लगाके, सड़क पे चलाए गया एक अपराधी के तरह, बड़ोधा डैनामाइट केस में, जो क एक और बात कहूं, वैसे एक और, एक केजरिवाल जी का ट्वीट है, 2012 में, शरत तौवार जी के बारे में, ऐसा ऐसा, एक एक लें, आज पर आज पर आ जाते हैं, ये 25 करोड के ओफर का क्या मामला है, ये जो आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है, इस पर आपकी जी के खिलाब, सवर्गी अरून जेटली जी के खिलाब, नितिन गटकरी जी खिलाब, केजरिवाल जी ने हाथ उपर करकर के आरोप लगाया, जब कोर्ट में मानहानी का मुगद्बा हूँ, उनना जी हम विड्डॉव करते हैं, अब जिनके आरोप का आधार कोर्ट में नि और जुद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, तो रिकोड़टी रखनी चेहींगा, आपकोळ एफिल रखेंगे, विड्कुर राखेंगे, समय आने पे जरूर रखेंगे, निके पाटी के उपाधियक्ष, शेर सिंग डागर जी एख है, एक समय पे काफी फेमस हुए लोग उनको भूल गाए होंगे शायद अब जब 2013 में आमादनी पार्टी पहला चुनाव लड़ी थी और हमें 28 सीटे आई थी और इनको 32 सीटे आई थी और किसी की मेजोरिटी नहीं थी अर्वन केजरिवार जी के स्तीफे के बाद भार्तिय जंता पार्टी ने ऐसे ही बुर्जोर कोशिश करी थी आहमादनी पार्टी के विधायकों को तोड़ने की तब थोड़ा महंगाई का जमाना इतना नहीं था तो शेर सिंग डागर जी ने मात्र 25 लाग रुपे का ओफर दिया था हमारे विधायक दिनेश मोहनिया जी को और उसका स्टिंग पब्लिक भी हुआ था सधान्शु जी दूसरी बात अमीश जी लिए सब जानते हैं देश में एक ही पार्टी है जो और पार्टियों को तोड़ तोड़ कर तोड़ कर तोड़ कर सरकार बनाती है गोआ में कॉंग्रिस के विधायक किसने तोड़े और अपनी सरकार बनाई करनाटिका में कॉंग्रिस और जेडियू के विधायक किसने तोड़े और सरकार बनाई महाराश्च्रा में शिर्सेना के विधायक किसने तोड़े और सरकार बनाई ये पूरा देश जानता है नहीं हुए हैं, तो आप सरकार कैसे बनाएंगे, तो उन्होंने का, हमारे पास Amit Shah है, ये राम माधव जी के शद थे, तो इनके पार्टी के नेता खुद, प्राइम टाइम टेलिविजिन पर मानते हैं, के संख्याबल ना होते हुए भी, ये सरकार बनाते हैं. झाल झाल